5 words of the day, 5 words of the day, फिर से शांदार शब्द लाया हुँ है, गागा, पहला शब्द गागा, गागा का अर्थ है दिवाना होना, लड़के फिल्म स्टार्च के दिवाने होते हैं, गागा माने दिवाना होना, गाला, गाला माने खुशी का, धुम धाल का, गाला डे, खुशी का दिन, एवरिबड़ी एंज्वाइज एक गाला डे, 15 अगस्ट, 26 जन्वरी, या कोई क्योहार का दिन, एवरिबड़ी एंज्वाइज एक गाला डे, खुशी का दिन, तो सभी एंज्वाइज करते हैं, आनंद मनाते हैं, गलोर, G-A-L-O-R-E, गलोर, काफी मात्रा में इसका अर्थ होता है, I have books in galore, काफी मात्रा में मेरे पास किताबे हैं, काफी मात्रा में, in galore, काफी मात्रा में, क्लैरिफाई, अब इसको क्लैरिफाई, मैं एक चीज और क्लैरिफाई कर दूँ, मैं, वो है, क्लैरिफाई मानें, इसपर्ष्ट करना है, C-L-E-A-R, क्लियर, लोग उसी की किलिया बना देते हैं, बोलते हैं, क्लियरिफाई, ऐसा नहीं होता है, E, हट जाएगा, देखें, क्लैरिफाई, C-L-A-R-I-E-F-Y, इसपर्ष्ट करना, इसमें E नहीं लगता, क्लियरिफाई नहीं, क्लैरिफाई, इसपर्ष्ट करना, देखें, प्रोफेसर क्लैरिफाई मानें, और पैसिफाई बना है, पीस से, P-E-A-C-E, पीस माने शान्ति, पैसिफाई, शान्त करना, I always pacify my grandfather when he loses his temper, तो जब भी मेरे दादा जी नराज होते हैं, तो मैं उनको शान्त करता हूं, I always, मैं हमेशा उनको शान्त करता हूं, I always pacify, always माने हमेशा, pacify माने शान्त करता हूं, my grandfather मेरे दादा जी को, when he loses his temper, जब वो नराज होते हैं, कैसी लगी मेरी ये वीडियो, 5 words वाजी, like करें, share करें, subscribe करें, God bless you, thank you very much.